नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आप भी एक किसान हैं और प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ लेते हैं तो इस वीडियो को आप जरूर वॉच करिएगा। दोस्तों, काफ़ी किसान ऐसे हैं जिनको 10वीं किस्त नहीं मिल पाई है और जिनको 10वीं किस्त मिल चुकी है वह 11वीं किस्त का इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिन किसानों को 10वीं किस्त नहीं मिल पाई है, अब सरकार द्वारा 10वीं और 11वीं किस्त एक साथ दी जा सकती है। दोस्तों, यह उन्हीं किसानों को दी जाएगी जो दोस्तों सरकार द्वारा अपडेट जारी किया गया है, अगर वह करेक्शन कर सकते हैं अपने फॉर्म में, यानी कि जिन किसानों को किस्त नहीं मिली है उनको जो भी गलती की है वह सुधारनी होगी और कौन-कौन सी गलती सरकार की तरफ से आई है वह जानकारी हम आपको यहाँ पर देने वाले हैं। दोस्तों, किन किसानों को मिलेगा और किन किसानों को नहीं मिलेगा उसकी संपूर्ण जानकारी भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको देने जा रहे हैं। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से करोड़ों किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत लाभ दिया गया है। जिन किसानों को अब तक 10वीं किस्त मिल चुकी है वह दोस्तों 11वीं किस्त का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन अभी भी दोस्तों बहुत से ऐसे किसान हैं जिनको 10वीं किस्त नहीं मिली है। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब केंद्र सरकार की तरफ से उन सभी किसानों को जानकारी दी गई है जिनको 10वीं किस्त नहीं मिल पाई है। हालांकि दोस्तों, जो अपात्र किसान थे उनको तो 10वीं किस्त नहीं दी जाएगी और आने वाली भी किस्तों का लाभ नहीं दिया जाएगा, लेकिन जो पात्र हैं उनको भी किस्त नहीं मिल पाई है तो उनको क्या करना है जिससे कि उनकी किस्तें उनको मिल जाए, वह हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं। तो दोस्तों, बताया गया है केंद्र सरकार की तरफ से कि जल्द से जल्द अपने फार्म में करेक्शन कर लें, क्योंकि बहुत सी गलतियां किसानों ने की है और जो गलतियां की है वही हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं। अगर आपसे भी उनमें से कोई गलती हो चुकी है तो आप जल्द से जल्द अपने फार्म में करेक्शन कर सकते हैं और दोस्तों अपनी गलती को सुधार सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि 11वीं किस्त का इंतज़ार कर रहे किसानों के लिए अब सरकार द्वारा बताया गया है कि आपको 11वीं किस्त कब तक मिल सकती है।
वहीं प्रधानमंत्री kisan samman nidhi yojana के अंतर्गत एक साल में छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं। हालांकि बहुत से किसान ऐसे हैं जो मांग कर रहे हैं कि छः हज़ार को बढ़ाकर अब आठ हज़ार रुपये कर दिया जाए, यानी कि जो साल में छः हज़ार रुपये मिलते हैं उसको अब आठ हज़ार रुपये किसानों को साल में दिए जाएँ। हालांकि अभी तक दोस्तों सरकार द्वारा इस पर कोई अपडेट जारी नहीं किया गई है, नहीं कोई सुनवाई की गई है, केवल यह किसानों की मांग है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि सरकार द्वारा किसानों के लिए कई प्रकार की योजनाएं भी चलाई गई हैं जिसका लाभ किसान ले रहे हैं और जिन किसानों को नहीं पता है दोस्तों उनके लिए हम पहले भी वीडियो बना चुके हैं और आगे भी जानकारी उन किसानों को देते रहेंगे। दोस्तों अगर किसान अपनी गलतियों को सुधार लेते हैं तो जो रुकी हुई किस्त है वह भी किसानों को मिल जाएगी। क्या क्या गलती की है और क्या अपडेट जारी किया गया सरकार की तरफ से, चलिए मैं आपको यहाँ पर अब विस्तार पूर्वक बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि जिन किसानों ने अपने बैंक खाते की केवाईसी नहीं कराई है वह जल्द से जल्द केवाईसी करा लीजिएगा, क्योंकि अगर आप अपने बैंक खाते की केवाईसी नहीं कराते हैं तो बैंक आपके अकाउंट को बंद कर देता है। और दोस्तों बंद किए हुए खाते में कहीं से भी पैसा ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा, चाहे आप स्वयं ही पैसा क्यों ना अपने बैंक अकाउंट में डालते हों, ठीक है ना। तो जो केवाईसी कराएगा दोस्तों उनका अकाउंट ओपन हो जाएगा और आधार कार्ड पैन कार्ड आपको अपने बैंक खाते में लिंक कराना होगा। मोबाइल नंबर लिंक अगर आप कराना चाहते हैं वह करा सकते हैं, अन्यथा दोस्तों आप छोड़ भी सकते हैं। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आप अपना बैंक जो मोबाइल नंबर है लिंक करा लेते हैं तो दोस्तों केवाईसी आपकी बहुत जल्दी हो जाती है। वहीं दोस्तों आगे बताया गया है कि जिन किसानों ने फार्म भरते वक्त बैंक खाता या फिर आईएफएससी कोड गलत दिया हुआ है तो दोस्तों उनके खाते में भी पैसा नहीं ट्रांसफ़र किया जाएगा। बहुत से किसान ऐसे हैं जिनकी गलतियां पाई गई हैं, जिन्होंने बैंक अकाउंट नंबर गलत दिया है या फिर आईएफएससी कोड गलत दिया है, तो उन किसानों की भी जो किस्तें हैं वे दोस्तों रुकी हुई है, चाहे वे आठवीं हो, सातवीं हो, नौवीं हो, दसवीं हो, कई किस्तें किसानों की रुकी हुई हैं। साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार द्वारा अब तक कई अपडेट जारी किए गए हैं प्रधानमंत्री kisan yojana के अंतर्गत। तो हाल ही में दोस्तों एक और बड़ा अपडेट जारी किया गया है जिसका नाम दोस्तों ई के वाई सी है, क्योंकि आज जो 10वीं किस्त थी सरकार द्वारा वह ई के वाई सी के बगैर ही दे दी थी, लेकिन दोस्तों सरकार द्वारा घोषणा की गई थी कि अगली आने वाली किस्त यानी कि 11वीं किस्त उन्हीं किसानों को दी जाएगी जो ई के वाई सी करेंगे। जो ई के वाई सी नहीं कराएंगे उनको सरकार की तरफ से 11वीं किस्त नहीं दी जाएगी। तो अगर आपने अभी तक ई के वाई सी नहीं कराया है तो आप जितनी जल्दी हो सके ई के वाई सी करा लीजिएगा। आपको दोस्तों किसी भी नज़दीकी सी एस सी केंद्र पर जाना है और वहाँ पर आप ई के वाई सी करा सकते हैं। आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने आधार कार्ड को लेकर जाना है और आधार कार्ड से दोस्तों आपका मोबाइल नंबर भी लिंक होना चाहिए, क्योंकि आपके मोबाइल नंबर पर वन टाइम पासवर्ड सरकार की तरफ से भेजा जाता है जो आपको फॉर्म में डालना होता है, तभी आपकी ई के वाई सी कंप्लीट हो पाती है। अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप किसी भी नज़दीकी सी एस सी केंद्र पर जाकर अपना मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक करा सकते हैं और दोस्तों के वाई सी आप करा सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप यह सारा कार्य कर लेते हैं, अपनी गलतियों को आप सुधार लेते हैं, तो जो आपकी 10वीं और 11वीं किस्त है वह दोनों एक साथ ही आपको सरकार की तरफ से दी जा सकती है। यानी कि आपके अकाउंट में 4000 रुपये सरकार की तरफ से दिए जा सकते हैं। हालांकि इसके लिए कोई ठोस जानकारी सरकार की तरफ से नहीं मिली है, लेकिन दोस्तों बताया जा रहा है मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कि जो रुकी हुई किस्त है, अगर 11वीं किस्त के आने से पहले किसान अपनी गलती को सुधार लेते हैं तो हो सकता है कि 11वीं और 10वीं किस्त किसानों को एक साथ दी, दे दी जाए। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर आप जरूर बताइएगा। कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब यहाँ पर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों तो मिलते हैं पुनः नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।